यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे 14 जून 2022 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहाँ पर संत तुकाराम शिला मंदिर का उद्घाटन किया है? आंसर जो होगा इसका देहू पुणे में होगा। बात करते हैं संत तुकाराम कौन थे, तो महाराष्ट्र के वारकरी संप्रदाय से संबंध रखते थे और अभ्यंग कविता मराठी शैली के अंदर संत तुकाराम जी के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है, अभ्यंग कविता किसके द्वारा लिखी गई थी? संत तुकाराम जी के द्वारा, और कैसी शैली में? तो मराठी शैली में। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, शयन मुद्रा में भगवान बुद्ध की मूर्ति हाल ही में कहाँ स्थापित किया गया? बोध गया बिहार में किया गया है। आगे सवाल देखते हैं कि भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा इराक, और दूसरे स्थान पर है रशिया, और तीसरे स्थान पर है सऊदी अरबिया। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि तेल उपभोगकर्ता के मामले में दुनिया में पहले स्थान पर कौन सा देश है? अमेरिका, वहीं दूसरे स्थान पर चाइना और तीसरे स्थान पर है अपना भारत। ठीक, चलिए बात करते हैं इंदिरा युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच में होता है? भारत और रशिया के बीच में होने वाला इंदिरा युद्धाभ्यास है। Next, B W F Indonesia master cups 2022 में किसने पुरुष एकल का खिताब जीता है? विक्टर एक्सेल्सन कहाँ के रहने वाले हैं? डेनमार्क के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि B W F Indonesia master cup 2022 में किसने महिला एकल का खिताब जीता है? चेन you Fei, और कहाँ के खिलाड़ी हैं? चाइना की खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट, थॉमस कप 2022 के विजेता कौन है? भारत, और किसको हराकर? इंडोनेशिया को हराकर जीता है। आयोजन जो हुआ था थॉमस कप का कहाँ पे हुआ था? बैंकॉक में। बैंकॉक में भी थाईलैंड की राजधानी जो बैंकॉक है यहाँ पे इसकी आयोजन हुई थी। और अगर पूछ लिया जाए कि थॉमस कप जो है किस खेल से संबंधित, तो बैडमिंटन से है। ठीक है, बैड जो है, ठीक है, बैडमिंटन खेल का संबंध है इसका। ठीक है, बैडमिंटन खेल से संबंधित है। और ये किसका है? तो पुरुषों का है ना, पुरुषों का ये बैडमिंटन खेल से संबंधित है। कौन? Thomas cup. वहीं बात करें उबेर कप 2022 के खिलाड़ी का खिताब किसने जीता? दक्षिण कोरिया ने। किसको हराकर? चाइना को। ये भी क्या है? बैडमिंटन का खेल है। ठीक है, ये भी किसका खेल है? ये बैडमिंटन का खेल है। बैडमिंटन का भी किसका? लेकिन महिलाओं का। ठीक है, महिलाओं का क्या है? महिलाओं का क्या है? ये बैडमिंटन का खेल है। उबेर कप की बात करें, महिलाओं का बैडमिंटन का खेल है। वहीं थॉमस कप पुरुषों का बैडमिंटन का खेल है। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलिया ओपन की बात करते हैं, पुरुष एकल विजेता कौन रहे इस बार? राफेल नडाल। कहाँ के हैं खिलाड़ी हैं? रस, स्पेन के खिलाड़ी हैं। ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 महिला एकल विजेता कौन रही हैं? एस्ले बार्टी। कहाँ के खिलाड़ी है? ऑस्ट्रेलिया की। वहीं बात करते हैं फ्रेंच ओपन 2022 एकल विजेता कौन? राफेल नडाल। कहाँ के खिलाड़ी है? स्पेन के। वहीं फ्रेंच ओपन 2022 महिला एकल विजेता कौन रही? तो ईगा स्वेटेक। कहाँ की खिलाड़ी है? पोलैंड की। तो ये कंट्री जरूर याद रखें, इंपॉर्टेंट रहता है, सवाल यहाँ से भी आ जाते हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रीय बाल संरक्षण सहयोग, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा बाल श्रम उन्मूलन सप्ताह मनाया गया, कब से कब तक? तो 12 से 20 जून 2022 तक मनाया गया है। नेक्स्ट, 13 से 24 जून 2022 तक भारत और किस देश के बीच, और किस देश के बीच अड़तीसवीं समन्वित गश्त का आयोजन अंडमान सागर और मलक्का जल मरुमध्य में किया जा रहा है? आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया के बीच। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। हाल ही में किस देश की खाब फातिमा को संयुक्त राष्ट्र का अवर महासचिव नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि सोलह सत्रह जून 2022 को मुख्य सचिवों का पहला राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजन कहाँ किया गया? धर्मशाला कहाँ? हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? राहुल श्रीवास्तव कहाँ के हैं? ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? तेलंगाना के खिलाड़ी हैं। Next, BIMSTEC technology transfer facility की स्थापना कहाँ की जाएगी? कोलंबो श्रीलंका में की जाएगी। नेक्स्ट सवाल पे आता है कि सिप्री ईयर बुक 2022 रिपोर्ट के अनुसार किस देश के पास सबसे ज़्यादा परमाणु हथियार है? तो आंसर हो जाएगा रशिया। भारत का पूछ लिया इसमें स्थान तो भारत का स्थान है सातवां स्थान है इसमें, ठीक। हाल ही में पद्मश्री सॉरी हाल ही में पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की पच्चीसवीं बैठक की अध्यक्षता किसने किया? अमित शाह किया, अमित शाह ने किया है। और अमित शाह वर्तमान में क्या है? तो केंद्रीय गृह मंत्री हैं। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हाल ही में देश भर में किसी भी एटीएम से रुपए संचालित कार्ड का उपयोग करके नगद निकासी शुरू करने वाला आरबीआई लाइसेंस प्राप्त प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट बन गया है कौन? आंसर हो जाएगा ओमनी कार्ड। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हाल ही में उत्तर भारत का प्रथम औद्योगिक बायोटेक पार्क कहाँ, इसका जो उद्घाटन कहाँ किया गया? कठुआ, जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम रोक सूखा रोकथाम दिवस का आयोजन कब होता है? तो सत्रह जून को होता है। और 2022 की थीम क्या है? एक साथ सूखे से निपटारा करना इसका इस बारे की थीम है। एसडीजी अर्थात सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो पंद्रहवां है, इसके अंतर्गत क्या आता है? भूमि क्षरण को रोकना। और एसडीजी का जो लक्ष्य है कब से कब तक है? 2015 से लेकर 2030 तक इसकी लक्ष्य है। इसमें कुल कितने गोल शामिल है? सत्रह गोल शामिल हैं। अटकामा मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो दक्षिण अमेरिका में है और पेरू और चिली की सीमा पर ये स्थित है। पेटागोनिया मरुस्थल कहाँ स्थित है? दक्षिण अमेरिका में। और कहाँ पे है? तो दक्षिण अमेरिका में भी कौन से, कहाँ पे? तो अर्जेंटीना में। किस देश को प्यासी भूमि कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। नेक्स्ट, सहारा मरुस्थल के दक्षिण में विस्तार क्या कहलाता है? साहिल प्रदेश। किस महाद्वीप में कोई भी मरुस्थल नहीं है? आंसर हो जाएगा यूरोप। गिब्सन, ठीक है, गिब्सन मरुस्थल, सिम्पसन मरुस्थल, ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, ये सारे के सारे कहाँ हैं? ऑस्ट्रेलिया में स्थित हैं। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। रब उल खाली मरुस्थल ये कहाँ स्थित है? सऊदी अरब जो है, ठीक है, सऊदी अरब में है स्थित, ध्यान रखिएगा। रब उल खाली मरुस्थल कहाँ स्थित है? सऊदी अरब में स्थित है। नेक्स्ट, अल नेफूद मरुस्थल कहाँ स्थित है? ये भी सऊदी अरब में है, दोनों का दोनों ध्यान रखिएगा। अल नेफूद मरुस्थल दूसरा रब उल खाली मरुस्थल, दोनों को देना कहाँ पे? सऊदी अरब में। नेक्स्ट सवाल पे था कि हाल ही में किस देश ने वर्ष 2028 में अंतरिक्ष में एक और सौर ऊर्जा संयंत्र शुरू करने की योजना प्रस्तुत की? आंसर हो जाएगा चाइना। नेक्स्ट, स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम गगन का इस्तेमाल कर विमान लैंड करने वाली भारत की पहली एयरलाइन कंपनी कौन सी बन गई? इंडिगो। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं गगन का फुल फॉर्म क्या है? जीपीएस एडेड जीईओ, ठीक है, GPS aided geo augmented augmented navigation, ठीक है, GPS aided geo augmented navigation इसका फुल फॉर्म है।
नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि इसरो ने वर्ष 2022 के पहले पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four को किस रॉकेट से लॉन्च किया था? तो P S L V C fifty two के द्वारा लॉन्च किया गया था। अर्थ और यहाँ पे ध्यान रखिए अर्थ ऑब्जर्वर, ठीक है, सैटेलाइट, अर्थ ऑब्जर्वर सैटेलाइट जो है इसका फुल फॉर्म होगा, ठीक, अर्थ ऑब्जर्वर सैटेलाइट। नेक्स्ट सवाल पे थे भारत को ब्रह्मोस मिसाइल के लिए पहला विदेशी ऑर्डर किस देश से मिला है? आंसर हो जाएगा फिलीपींस। इसरो के जो वर्तमान और नए अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ है। कौन से क्रम के? टेंथ, दसवें क्रम के। फिलीपींस की राजधानी का नाम क्या है? मनीला। एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? इसका भी आंसर हो जाएगा मनीला, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल पे कि 16 जून 2022 को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहाँ पर औद्योगिक डीकार्बोनाइजेशन समिट 2022 को उद्घाटन किया? आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी का आयोजन 2022 में कहाँ हुआ? स्टॉकहोम, और ये है कहाँ? तो स्वीडन में, स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा उन्नीस सौ बहत्तर में एक सम्मेलन हुआ था जिसका नाम था स्टॉकहोम। इसके 50 साल पूरे होने पर इसका आयोजन किया गया, इसलिए इसका नाम पड़ा है स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब मनाया जाता है? 5 जून को मनाया जाता है। 2022 की थीम क्या है? Only one earth. Next सवाल पे आते हैं कि एजेंडा 21 क्या है? तो दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे पहला पृथ्वी सम्मेलन हुआ था जिस, और उसी की ये रिपोर्ट है क्या, एजेंडा 21। अगर एक बात पूछ लिया जाए कि इसका आयोजन कहाँ हुआ था, तो आयोजन हुआ था रियो ब्राज़ील में इसका आयोजन हुआ था उन्नीस सौ बानवे का पहला पृथ्वी सम्मेलन। नेक्स्ट सवाल पे आता है कि 16 जून 2022 को भारतीय एथलेटिक्स महासंघ ने राष्ट्रमंडल 2022 के लिए किसकी अगुवाई में भारत की सैंतीस सदस्यीय एथलेटिक्स टीम घोषित की है? नीरज चोपड़ा के नेतृत्व में, ठीक है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा? बर्मिंघम इंग्लैंड में होगा। नेक्स्ट सवाल पे तो पहला राष्ट्रमंडल खेल कब हुआ था? 1930 में, कहाँ? कनाडा में। कनाडा में भी कहाँ? हैमिल्टन में। पहला ओलंपिक कब हुआ था? अठारह सौ छियानवे में, कहाँ? एथेंस में। कोप पहल कोप फर्स्ट का आयोजन कब और कहाँ हुआ था? 1995 में और कहाँ? बर्लिन में। पहला एशियन गेम्स कब और कहाँ हुआ था? 1951 में, कहाँ? तो दिल्ली में। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन कहाँ होगा? विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में होगा। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में गोल्ड मेडल जीता किसने? तो निकाहत जरीन कहाँ की रहने वाली हैं? तेलंगाना की खिलाड़ी हैं। और इस प्रतियोगिता का जो आयोजन हुआ था कहाँ हुआ था? इस्तांबुल तुर्की में हुआ था। नीरज चोपड़ा ऑटोबायोग्राफी किसके द्वारा लिखी गई है? तो आंसर हो जाएगा नवदीप गिल के द्वारा। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि 17 जून 2022 को किस देश की क्रिकेट टीम ने वनडे मैच में सर्वोच्च स्कोर 498, 498 रन बनाया है? आंसर हो जाएगा इंग्लैंड। किसके खिलाफ? नीदरलैंड के खिलाफ। आईपीएल 2022 में ऑरेंज कैप के ऑरेंज कैप किसने जीता? तो जॉस बटलर सर्वाधिक रन बनाने के लिए एक कैप मिलता है, कौन सा? Orange cap. IPL 2022 में पर्पल कैप किसने जीता? युजवेंद्र चहल, और सर्वाधिक विकेट लेने के लिए, और इसके लिए कौन सा कैप मिलता है? Purple cap. Next सवाल पे आते हैं कि ICC ICC women's cricket world cup 2022 का विजेता कौन है? ऑस्ट्रेलिया। किसको हराकर? इंग्लैंड को हराकर। हाल ही में किसी भारतीय प्रेस परिषद के अध्यक्ष के लिए चुना गया है? रंजना प्रकाश देसाई को चुना गया है। नेक्स्ट सवाल पे अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग एसोसिएशन के एथलीट कमेटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं?
कौन बनी है? लवलीना बोरगोहेन और असम के रहने वाली हैं और यहीं के खिलाड़ी हैं और टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता था। तो असम की खिलाड़ी हैं, ब्रॉन्ज मेडल टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता था। नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया। नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सुमन के बेरी। ध्यान रखिए, अपडेट कर लीजिएगा जो लोग अपडेट नहीं किए तो। नीति आयोग के वर्तमान सीईओ कौन है? परमेश्वरन अय्यर। भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष कौन बने? संजीव बजाज। याद रखिएगा संजीव एक मेहता है, ठीक है, फिक्की के अध्यक्ष हैं। यहाँ पे ध्यान रखिए सीआईआई भारतीय उद्योग परिसंघ के जो नए अध्यक्ष बने हैं संजीव बजाज। तेरह से बीस जून 2022 तक कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण ने किस देश में आम उत्सव का आयोजन आयोजित कर रहा है? आंसर हो जाएगा बहरीन। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण की स्थापना कब हुआ था? 1986 में, और ये वाणिज्य मंत्रालय के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि मानसून से पूर्व होने वाली बारिश के को कर्नाटक और केरल की तटीय सीमा पे को क्या कहते हैं? आंसर हो जाएगा मैंगो शावर। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 किसे दिया गया? डॉक्टर सिंथिया रोसेंजविक को दिया गया है। और सवाल यहाँ से ये आ जाए कि विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? सात जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि एटलस की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट टोकोबुल, ठीक है, ये अफ्रीका जो है ना, अफ्रीका के ये वाले पार्ट में है, ठीक है, यहीं पे है क्या? एटलस पर्वत, ठीक है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने एडम्स किस राज्य सरकार ने एम्स एजुथम योजना की शुरुआत की है? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु में कहाँ से? तो तिरुवर तिरुवल्लूर से। और उद्देश्य क्या है? कोविड नाइन्टीन के बाद जो बच्चों में सीखने की जो कमी होगी उसको दूर करना, उनमें मूलभूत साक्षरता का विकास करना। और इसका लक्ष्य कब तक है? 2025 तक इसका लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट, अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी का नाम है माउंट किलिमंजारो। नान मुधलवान योजना किस राज्य का है? तमिलनाडु का। रुक्मणी देवी का संबंध किस नृत्य से है? तो आंसर हो जाएगा भरतनाट्यम। और सवाल पूछेगा भरतनाट्यम किस राज्य का है? तो तमिलनाडु का। तमिलनाडु का क्या ये क्लास, क्लासिकल डांस है। नेक्स्ट, ई अधिगम योजना किस राज्य का? हरियाणा का है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हाल ही में नमूना पंजीकरण प्रणाली द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2015 से 19 के दौरान जन्म के समय भारत की जीवन प्रत्याशा कितनी हो गई? 69.7। वहीं पूरे विश्व की अगर बात कर ली जाए तो जीवन प्रत्याशा कितनी है? 72.6। सवाल है कि जीवन प्रत्याशा ये है क्या? इसका मतलब होता है कि जन्म के समय आयु का निर्धारण करना। नेक्स्ट सवाल पे आता है कि जीवन सर्वाधिक जीवन प्रत्याशा भारत के अंदर कहाँ है? तो दिल्ली में कितना? 75.9। वहीं बात करें न्यूनतम जीवन प्रत्याशा भारत के अंदर कहाँ है? छत्तीसगढ़ पैंसठ दशमलव तीन। लेकिन सवाल अगर इस तरह से आ जाए किस राज्य में सबसे अधिक, अगर सवाल राज्य से पूछ लिया जाए में सबसे अधिक जीवन प्रत्याशा कहाँ? केरल में। वहीं क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वन कहाँ पे? मध्य प्रदेश में है।
क्षेत्रफल की दृष्टि से न्यूनतम जो न्यूनतम वन कहाँ पे? हरियाणा में है। प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक वन कहाँ पे? मिजोरम में। वहीं प्रतिशत के आधार पर न्यूनतम वन कहाँ है? हरियाणा में। वनों की प्रतिशत वृद्धि किस राज्य में सर्वाधिक हुई? आंध्र प्रदेश में। सर्वाधिक लिंग अनुपात कहाँ है? केरल में। न्यूनतम लिंग जो लिंग अनुपात है वो कहाँ पे? हरियाणा में। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान कहाँ से शुरू हुआ? पानीपत हरियाणा से। और कब हुआ था? बाईस जनवरी 2015 को ये स्टार्ट होता है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला कौन है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बिहार, ठीक है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन है? बिहार। न्यूनतम जन, जनसंख्या घनत्व कहाँ पे पाया जाता है? तो अरुणाचल प्रदेश में। अब आइए इंडेक्स 2022 पर एक नज़र डालते हैं, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। पंद्रह जून 2022 को जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? 135। पहले स्थान पर है आइसलैंड। अगर पूछ लिया जाए कि वैश्विक शांति सूचकांक कौन जारी करता है? Institute of economics and peace द्वारा इसे जारी किया जाता है। वही सवाल पे आते हैं कि वैश्विक खुशहाली सूचकांक 2022 में भारत की कौन सी रैंक है? 136। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? 43। ग्लोबल डिजिटल स्किल इंडेक्स 2022 में भारत की कौन सी स्थान है? पहला। और ट्रैवल एंड टूरिज्म इंडेक्स 2022 में भारत की कौन सी रैंक है? 54। इसको इसको जो जो ठीक है, यहाँ पे इसको जारी कौन करता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसे जारी करता है। Next, world press freedom index 2022 में भारत की कौन सी रैंक है? 150। वही बात पूछ लिया जाए यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 में, ठीक है, 2022 में भारत की कौन सी रैंक है? 121। और पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत की कौन सी रैंक है? तो 180 रैंक है। वैसे यहाँ पे नेक्स्ट, रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? ये 14 जून को मनाया जाता है। और अगर बात रक्त से कर ही रहे तो रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हाल ही में हमजा अब्दी बर्रे किस देश की प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? ठीक है, किस देश की प्रधानमंत्री नियुक्त हुई है? तो आंसर हो जाएगा सोमालिया। सोमालिया के वर्तमान में राष्ट्रपति का कौन है? ठीक है, सोमालिया के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? हसन शेख मोहम्मद यहाँ के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं। वहीं अगर बात कर लीजिए कि सोमालिया की राजधानी क्या है, तो सोमालिया की राजधानी मोगादिशु है। तो सोमालिया की राजधानी ध्यान रखिएगा सोमा मोगादिशु, और यहाँ के वर्तमान राष्ट्रपति हसन शेख मोहम्मद। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन कौन देश शामिल है? तो इरिट्रिया, ठीक है, इरिट्रिया हो गया, जिबूती हो गया, इथोपिया हो गया, ठीक है, इथियोपिया हो गया, आपका सोमालिया। ये चार ऐसे जो यहाँ पे नाम ध्यान रखिएगा हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल देश हैं, इरिट्रिया, जिबूती, इथियोपिया और सोमालिया। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि बाब उल मंदीब संधि किन दो जलभागों को जोड़ती है? आंसर हो जाएगा लाल सागर तथा अदन की खाड़ी को ये जोड़ती है। सवाल अगर ये आए कि इसको और किस नाम से जाना जाता है, तो बाब उल मंदीब को आंसुओं का द्वार भी कहा जाता है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं श्रीलंका की राजधानी का नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा श्री जयवर्धने पुरे कोटे। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व कहाँ स्थापित किया जाएगा? लद्दाख के कहाँ? चांगथांग में, वन्य जीव अभ्यारण्य में।
कौन से क्षेत्र के अंतर्गत? तो हानेल जो क्षेत्र है उसके अंतर्गत इसकी स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट सवाल पे आता है कि लोसर महोत्सव ये किस राज्य का है? आंसर हो जाएगा लद्दाख का। ये किस केंद्र शासित राज्य का है, प्रदेश का है? तो आंसर हो जाएगा लद्दाख का। लोसांग महोत्सव किस राज्य का है? तो आंसर हो जाएगा सिक्किम का। ठीक है, लोसांग महोत्सव सिक्किम का, लोसर महोत्सव लद्दाख का। बात करते हैं पुग्गा घाटी, ये है कहाँ स्थित? तो आंसर हो जाएगा लद्दाख में। और किस लिए प्रसिद्ध है? तो भूतापीय ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं चर्चा में रही भारतीय संविधान अनकही कहानी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारतीय संविधान अनकही कहानी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो राम बहादुर राय इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं the the boy who wrote a constitution के लेखक कौन है? The boy who wrote a constitution के लेखक हैं राजेश तलवार। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं यहाँ पे, अब यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर ही रहे तो यहाँ से एक दो सवाल जो बनेगा आपके एग्जाम में वो देखने वाली बात है। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि संविधान की पहली बैठक कब हुई थी? तारीख जरूर याद रखिएगा, पहली बैठक होती है 9 दिसंबर 1946 को। और इस समय जो इसके अस्थायी अध्यक्ष बनाए जाते हैं उनका नाम है सच्चिदानंद सिन्हा। लेकिन 11 दिसंबर, ये तारीख याद रखिए, 11 दिसंबर 1946 को क्यों इंपॉर्टेंट बन जाती है? क्योंकि इस दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी, ठीक है, यहाँ पे अस्थायी सदस्य अध्यक्ष बनाया गया था, इनको अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। और एक तारीख और याद रखिएगा, 13 दिसंबर 1946 को इस दिन जवाहरलाल नेहरू ने इनके द्वारा, ठीक है, जब इस दिन जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव जो है ना, उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि नॉट जस्ट वॉचमैन किसकी लिखी पुस्तक है? आंसर हो जाएगा विनोद राय। एक्चुअल में विनोद राय है कौन? तो पूर्व सीएजी, ठीक है, पूर्व सीएजी अर्थात कंट्रोलर ऑडिटर जनरल थे, ठीक है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि भारत के पहले सीएजी कौन थे? तो आंसर होगा नरहरि राव। और वर्तमान में, वर्तमान में भारत के कौन है सीएजी? ठीक है, आंसर हो जाएगा गिरीश चंद्र मुर्मू। तो ये सवाल इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, टॉम ऑफ सैंड किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट और छपने वाला सवाल है, ध्यान रखिएगा। टॉम ऑफ सैंड जो लिखी गई पुस्तक है गीतांजलि श्री के द्वारा लिखी गई, हिंदी में ये पुस्तक है। और इसी पुस्तक के लिए इनको अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है गीतांजलि श्री को टॉम ऑफ सैंड के लिए। और इसकी जो, इसका जो हिंदी का जो इंग्लिश में ट्रांसलेटर किस कौन किया, ठीक है, इंग्लिश हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेटर किसने किया? तो आंसर होगा यहाँ पे डेजी रॉकवेल को, ठीक है। टॉम ऑफ सैंड बुक का इंग्लिश में अनुवाद किसने किया? तो डेजी रॉकवेल। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं संविधान, संस्कृति और राष्ट्र किसकी लिखी पुस्तक है? आंसर जो है कलराज मिश्र की लिखी पुस्तक है। वर्तमान में ये राजस्थान के क्या है? राज्यपाल हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, FIFA under seventeen, FIFA under seventeen महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? भारत में किया जाएगा। अगर सवाल ये आ जाए कि FIFA under nineteen sorry FIFA under seventeen महिला विश्व कप 2022 का शुभंकर क्या है? ईवा हो जाएगा। और इसका जो फाइनल मैच होगा कहाँ पे होगा? डीवाई पाटिल स्टेडियम नवी मुंबई में इसका आयोजन होगा। अगर सवाल ऐसा है कि फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप 2018 का विजेता कौन था? तो आंसर हो जाएगा स्पेन, ठीक है।
संतोष ट्रॉफी 2022 के विजेता कौन रहा? केरल रहा। और अगर सवाल ये आ जाए कि संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से, तो आंसर हो जाएगा फुटबॉल से संबंधित ये खेल है। Next, men's hockey world cup 2023 का आयोजन कहाँ पे होगा? उड़ीसा। कहाँ पे? उड़ीसा भारत में होगा। इसका जो आयोजन होगा उड़ीसा भारत में होगा, ध्यान रखिएगा। चलिए, और उड़ीसा में भी कहाँ कहाँ दो जगह, एक तो राउरकेला, दूसरा भुवनेश्वर। कॉमनवेल्थ गेम 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा? बर्मिंघम यूके अर्थात यूनाइटेड किंगडम में होगा। और अगर सवाल ये आ जाए कि ठीक है कॉमनवेल्थ गेम 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा? विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में होगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं एशियाई खेल या एशियन जो गेम्स है 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा? होंगजाओ चाइना में होगा। वहीं सवाल अगर ये आ जाए कि पहला एशियाई या एशियन गेम्स कब और कहाँ हुआ था? 1951 में, और कहाँ पे हुआ था? नई दिल्ली में। नेक्स्ट सवाल पे आता है कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा? दोहा कतर में होगा। और कतर की राजधानी का नाम क्या है? दोहा। नेक्स्ट सवाल पे आता है कि terror funding and money laundering के संबंध संदर्भ में चर्चा में रहने वाली ग्रे लिस्ट का संबंध किस संगठन से? तो आंसर हो जाएगा संगठन का नाम है एफ ए टी एफ, अर्थात फुल फॉर्म यहाँ ध्यान रखिएगा फिनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। ठीक है, फिनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। अगर सवाल पूछ लिया जाए कि एफ ए टी एफ अर्थात फिनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की स्थापना कब होता है? 1989 में होता है। और इसका मुख्यालय कहाँ है? पेरिस फ्रांस में, फ्रांस की राजधानी पेरिस में। इसमें कुल कितने सदस्य हैं? थर्टी सेवन सदस्य हैं। और दो संगठन का नाम जरूर ध्यान रखिएगा जिसका नाम है यूरोपीय संघ और खाड़ी सहयोग संगठन। एफ ए टी एफ दो लिस्ट जो है जारी करता है, उस लिस्ट का नाम है ग्रे लिस्ट और दूसरा होता है ब्लैक लिस्ट। ठीक है, ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट। अभी हाल ही में क्या इसने घोषणा किया है कि जो पाकिस्तान है उसको क्या अक्टूबर 2022 में ग्रे लिस्ट से उसको हटा दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल पे थे green box subsidy, blue box subsidy तथा अंबर बॉक्स सब्सिडी का संबंध किससे है? तो डब्ल्यू टी ओ से अर्थात वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से है। और डब्ल्यू टी ओ के वर्तमान महानिदेशक कौन है? तो नागोजी ओंकाजा इवेला है। ठीक, नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू टी ओ का पूरा नाम क्या है? जी ए टी टी। ठीक है, जी ए टी टी इसका पुराना नाम था। और यहाँ पे फुल फॉर्म देख लीजिएगा, general agreement trade and tariff इसका फुल फॉर्म होगा। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि एफ ए टी एफ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो टी राजा कुमार है और सिंगापुर के रहने वाले हैं। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि हाल ही में भारत के स्थान पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कौन देश शामिल हुआ? आंसर होगा जापान 2022-23 के लिए। और कि, कितने वर्ष के लिए? तो दो वर्ष के लिए। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि अठारह जून 2022 को किसने कुर्ताने गेम्स में जैवलिन थ्रो का गोल्ड मेडल जीता? ठीक है, जैवलिन थ्रो में क्या जीता? गोल्ड मेडल जीता। आंसर हो जाएगा नीरज चोपड़ा। कितने मी, कितना मीटर? तो छियासी दशमलव सिक्सटी नाइन मीटर। इसका आयोजन हुआ कहाँ था? ठीक है, इस गेम का आयोजन हुआ था फिनलैंड में। वहीं पावो नुर्मी गेम्स जिसका आयोजन फिनलैंड में हुआ था, इसमें सिल्वर मेडल। ठीक है, यहाँ पे नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड जीता है। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने गोल्ड जीता है। बल्कि अगर बात कर लिया जाए यहाँ पे सिल्वर मेडल की बात करें तो नेशनल रिकॉर्ड बनाया था नीरज चोपड़ा ने 89.30 मीटर। तो कौन सा गेम्स था वो? पावो नुर्मी गेम्स। आयोजन कहाँ हुआ? फिनलैंड में। कौन सा मेडल जीता था? यहाँ पे सिल्वर मेडल जीता था और नेशनल रिकॉर्ड बनाया था नीरज चोपड़ा ने। हरियाणा के खिलाड़ी हैं ये। 89.30 मीटर भाला फेंक फेंका था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। यहाँ पे टोक्यो पैरालंपिक में जैवलिन थ्रो में गोल्ड किसने जीता था? तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि यहाँ पे पैरालंपिक है, जबकि नीरज चोपड़ा की अगर बात कर ली जाए, ठीक है, यहाँ पे अगर नीरज चोपड़ा की बात की जाए तो नीरज चोपड़ा यहाँ पे टोक्यो ओलंपिक में, ठीक है, ये तो पैरालंपिक हो गया। अगर बात कर ली जाए टोक्यो, टोक्यो ओलंपिक, ओलंपिक में नीरज चोपड़ा ने क्या किया था? गोल्ड जीता था, ठीक है। नीरज चोपड़ा ने, नीरज चोपड़ा ने क्या जीता था? इसमें गोल्ड जीता था। वहीं अगर बात की जाए टोक्यो पैरालंपिक में जैवलिन थ्रो में, जैवलिन थ्रो में गोल्ड किसने जीता था? सुमित अंतिल, ठीक है, सुमित अंतिल, ध्यान रखिएगा। और कितने metre? Eighty, sixty eight point five five metre, और ये भी हरियाणा के खिलाड़ी हैं। वहीं टोक्यो ओलंपिक में जैवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीता था eighty seven point five eight, eighty, eighty seven point five eight metre भाला फेंक में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे इतना ही आज का। कोविड नाइन्टीन से अपने माता पिता या दोनों में से किसी एक को खोने वाले संकटग्रस्त बच्चों को कितनी राशि की वित्तीय मदद के लिए पायलट परियोजना शुरू किया है? आंसर होगा दो हज़ार रुपये। नेक्स्ट सवाल है, किस राज्य ने मासिक धर्म से जुड़े कलंक से निपटने महिला व्यक्तिगत स्वच्छता को प्राथमिकता देने के लिए स्वच्छ कार्यक्रम शुरू किया? आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अक्टूबर 2021 में किस शहर में घसियारी कल्याण योजना की शुरुआत की? आंसर हो जाएगा देहरादून, उत्तराखंड। उद्देश्य क्या है? पर्वतीय क्षेत्रों में रहने वाली ग्रामीण महिलाओं को उनके दरवाजे तक हरा चारा उपलब्ध करवाना। श्रेष्ठ योजना क्या है? आंसर इसका होगा अनुसूचित जाति के छात्रों के सामाजिक आर्थिक उत्थान एवं समग्र विकास करना। इस योजना को सामाजिक एवं न्याय, ठीक है, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने शुरू किया है। और श्रेष्ठ का यहाँ पे फुल फॉर्म की बात कर ली जाए तो आंसर होगा scheme for residential education for students in high school in target area, ठीक है, टारगेटेड एरिया। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना वन और टू को किस वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी गई है? आंसर हो जाएगा सितंबर 2022 तक, ठीक है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को कब तक जारी रखने का यहाँ पे मंजूरी दिया गया? सितंबर 2022 तक। नेक्स्ट सवाल है, प्रधानमंत्री कल्याण अन्न योजना के विस्तार को किस महीने तक मंजूरी दी गई है? सितंबर 2022 तक। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण किस वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी गई है? वर्ष 2024 तक। नेक्स्ट सवाल पे आता है कि किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने निर्माण श्रमिकों के लिए श्रमिक मित्र योजना शुरू की है? आंसर हो जाएगा दिल्ली। नेक्स्ट सवाल पे आता है कि नवंबर 2021 में नदी शहरों के लिए केंद्रीय जल शक्ति मंत्री श्री गजेंद्र सिंह शेखावत द्वारा कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया? रिवर सिटीज अलायंस, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, किस राज्य सरकार ने अपने राज्य के सभी वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालयों को अपने परिसर में आरोग्य वाटिका स्थापित करने का निर्देश दिया? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट सवाल पे आता है, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने युवाओं के लिए पहली बार मिशन यूथ पहल की शुरुआत की? आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि नवंबर दो हज़ार इक्कीस में श्रम मंत्रालय द्वारा जारी की गई मजदूरी दर सूचकांक श्रृंखला का नया आधार वर्ष क्या होगा? 2016।
नेक्स्ट, उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब हुई? 1 मई 2016, बलिया उत्तर प्रदेश से, और इसका संबंध है एलपीजी गैस कनेक्शन से। उज्ज्वला योजना 2.0 की शुरुआत कब होती है? 10 अगस्त 2021 को, महोबा उत्तर प्रदेश से। मेक इन इंडिया योजना की शुरुआत कब होती है? 25 सितंबर 2014 को। सेहत पहल की शुरुआत की गई रक्षा मंत्रालय द्वारा, जो रक्षा कर्मी उनके परिवार को स्वास्थ्य संबंधी सुविधा उपलब्ध करवाना। मिशन इंद्रधनुष का संबंध किससे है? टीकाकरण से है, और इसकी शुरुआत होती है 25 दिसंबर 2014 को। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि मांझी वसुंधरा कार्यक्रम किस राज्य सरकार ने शुरू किया? महाराष्ट्र सरकार ने शुरू की है, और इसका उद्देश्य पृथ्वी के संरक्षण। अस्माइल योजना कतार, अस्माइल योजना का संबंध किससे है? तो कतार के सबसे अंत में खड़े व्यक्ति, अर्थात जो रोजी रोजगार करते हैं, है ना, जो मजदूरी करते हैं, वैसे व्यक्ति जो सबसे अंतिम पायदान पे खड़े हैं, उन, उनकी, है ना, उनकी व्यक्ति, वो वैसे लोगों को आजीविका तथा उद्यमशीलता में मदद करना अस्माइल योजना का संबंधित है, संबंध है। ठीक, नेक्स्ट, सौभाग्य योजना की अगर मैं बात करूँ, सौभाग्य योजना या सहज बिजली हर घर योजना की शुरुआत कब होती है? 25 सितंबर 2017 को। ऑपरेशन परिवर्तन किस राज्य सरकार ने शुरू किया? आंध्र प्रदेश ने। उद्देश्य क्या? गांजा की खेती को रोकना। ऑपरेशन आहट किसके द्वारा शुरू किया गया? आरपीएफ अर्थात भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा द्वारा, और इसका उद्देश्य क्या? तस्करी को रोकना, ऑपरेशन आहट। पर्वतमाला योजना का संबंध किससे? रोपवे डेवलपमेंट से है, और यहाँ पे क्या है? पर्वतों तक पहुँच और उसमें क्या है, उसके जो है पर्यटन में बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। मिशन अमानत किसके द्वारा शुरू किया गया? आरपीएफ के द्वारा अर्थात भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा द्वारा, और इसमें उद्देश्य, इसका उद्देश्य क्या है? जो खोए सामान की वापसी करना। सारथी ऐप किसके द्वारा यहाँ पे लॉन्च किया गया? सेबी के द्वारा। उद्देश्य क्या है? शेयर मार्केट की जागरूकता को बढ़ाना। जगन्नाथ स्मार्ट टाउनशिप योजना किस राज्य से संबंधित है? आंध्र प्रदेश से, और इसका उद्देश्य क्या है? कम कीमत पर भूमि उपलब्ध करवाना। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान कब शुरू किया गया? 22 जनवरी 2015 को। कहाँ से? पानीपत हरियाणा से। मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत कब होती है? 19 फरवरी 2015 को। कहाँ से? श्रीगंगानगर के सूरतगढ़ राजस्थान से। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि नव भारत साक्षरता कार्यक्रम कब तक लागू रहेगा? 2022 से लेकर 2027 तक ये लागू रहेगा। इसके तीन बातें जरूर ध्यान रखिएगा। 15 वर्ष से ऊपर के जो गैर साक्षर लोग हैं उनको साक्षर करना। दूसरा, एक हज़ार सैंतीस करोड़ रुपया आवंटित किए गए हैं इसमें। और तीसरा, जो एडल्ट एजुकेशन का स्थान पर एजुकेशन फॉर ऑल शब्द का इसमें प्रयोग किया गया है। चलिए, जीवा कार्यक्रम किसने शुरू किया? तो नाबार्ड ने इसको शुरू किया है, और उद्देश्य क्या है? पर्यावरण अनुकूल खेती को बढ़ावा देना। नेक्स्ट, प्रोजेक्ट आहरण की शुरुआत किस सरकार द्वारा की गई? असम राज्य सरकार द्वारा, और इसका उद्देश्य क्या है? स्किल डेवलपमेंट करना। मेरी पॉलिसी मेरा हाथ योजना का संबंध किससे? पीएम फसल बीमा योजना से। इसमें क्या होगा? जब फसल नष्ट हो जाएगा उसकी बीमा की राशि अब सीधे किसान के हाथों में मिलेगा। नेक्स्ट सवाल पे, अम्मा और बहनी योजना का संबंध किस राज्य से? सिक्किम से। अगर बात करें यहाँ पे अम्मा योजना में क्या होगा, तो गैर का जो गैर कामकाजी महिला है उनको एक मुश्त बीस हज़ार रुपये की राशि सहायता उपलब्ध करवाना। वहीं बहनी योजना का अगर बात करें तो इसमें बच्चों को निःशुल्क सैनिटरी पैड नैपकिन देना।
नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, संभव तथा स्वावलंबन योजना का संबंध किस मंत्रालय से है? एमएसएमई मंत्रालय से है। इसमें इसका उद्देश्य जो है प्लास्टिक कचरे का मैनेजमेंट करना तथा इससे रोजगार सृजित करना। वही बात करते हैं समर्थ समर्थ पहल का संबंध किससे? ये भी एमएसएमई मंत्रालय से संबंधित है। इसमें क्या होगा? स्किल डेवलपमेंट, इसको इसमें है स्किल डेवलपमेंट करना। नेक्स्ट, नाल मुदहल नान मुदहल बान योजना कहाँ का है? तमिलनाडु का है और इसमें इसका उद्देश्य है जो है वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देना। नेक्स्ट, कौशल्य मातृत्व योजना किस राज्य से संबंधित है? छत्तीसगढ़ से है और इसमें इसका उद्देश्य क्या है? दूसरी पुत्री संतान होने पर पाँच हज़ार रुपये की सहायता राशि उपलब्ध करवाना। मातृशक्ति उद्यमिता योजना कहाँ का है? हरियाणा का है और इसमें क्या होगा? महिलाओं के अंदर उद्यमशीलता के विकास के लिए ये योजना शुरू किया गया है। वुमेन एट वर्क योजना कहाँ का है? कर्नाटक का है और महिलाओं के कार्यबल में सहभागिता बढ़ाना इसका उद्देश्य है। विनय समरस योजना कहाँ का? ये भी कर्नाटक का है। काम काम में छुआछूत को रोकने के लिए जागरूकता फैलाना। युविका, ठीक है, युविका 2022 की शुरुआत की गई किसके द्वारा? इसरो के द्वारा। और युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम, अगर पूछा जाए कि युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम की शुरुआत किसके द्वारा शुरू किया गया, आंसर हो जाएगा इसरो के द्वारा। सुजलाम 2.0 योजना की शुरुआत की गई कब? 22 मार्च 2022 को। उद्देश्य क्या? ग्राउंड वाटर को बेहतर करना। और यहाँ पे गजेंद्र सिंह शेखावत जो कि केंद्रीय जल शक्ति मंत्री हैं, उनके द्वारा ये शुरू किया गया। आयुष्मान भारत योजना कब शुरू होती है? तेईस सितंबर 2018 को रांची झारखंड से। इसमें प्रति परिवार पाँच लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराया जाएगा। मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना कहाँ का है? राजस्थान का है। इसमें प्रति परिवार दस लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराया जाएगा। प्रोजेक्ट बोल का संबंध किससे? उदयपुर राजस्थान से। इसमें बांस के उत्पादन को बढ़ावा दिया जाएगा। पीएम आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना, स्वस्थ भारत योजना की शुरुआत कहाँ से हुई है? वाराणसी उत्तर प्रदेश से इसकी शुरुआत होती है। ग्राम उजाला योजना कहाँ का है? आरा बिहार का है और इसका संबंध है एलईडी बल्ब से संबंधित है। पीएम किसान योजना की शुरुआत कब होती है? चौबीस फरवरी 2019 को गोरखपुर उत्तर प्रदेश से। वहीं कैच the rain अभियान की शुरुआत कब होती है? उनतीस मार्च 2022 को। और ये कब तक चलेगी? तीस नवंबर 2022 तक ये चलेगा। और कैच द रेन अभियान की अगर मैं बात करूँ, इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा। तेजस कार्यक्रम की शुरुआत किसके द्वारा किया गया है? अनुराग ठाकुर के द्वारा, जो कि वर्तमान में खेल मंत्री हैं, ठीक है, और सूचना एवं प्रसारण मंत्री भी हैं। और कहाँ? तो दुबई एक्सपो के अंदर जो है इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। उद्देश्य इसका है जॉब एवं स्किल का जो है डेवलपमेंट करना। नेक्स्ट, सुरक्षा कवच 2.0 अभियान किसने शुरू किया? तो भारतीय सेना, ठीक, तथा महाराष्ट्र की पुलिस द्वारा। और कहाँ? तो पुणे में। महिला उद्यमिता योजना कहाँ का? हरियाणा का। इसमें उद्देश्य इसका है कि महिलाओं के अंदर क्या है, इंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देना।
पीएम स्वनिधि योजना, इसका उद्देश्य क्या? पीएम स्वनिधि का मतलब यहाँ पे होगा पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना की शुरुआत होती है कब? 1 जून 2020 को इसकी शुरुआत होती है। इसमें जो रेहड़ी पटरी पर रहने वाले हैं उनको इसमें क्या होता है, लोन प्रोवाइड कराया जाता है। मातृशक्ति उद्यमिता योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की? हरियाणा ने। हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल ने किस अभियान के तहत कथित कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ, अर्थात जो टिकट की जो बुकिंग होती है उसमें कालाबाजारी करने के खिलाफ एक अभियान जारी किया करता है और इस अभियान का नाम है ऑपरेशन उपलब्ध। प्राणवायु देवता पेंशन योजना किस राज्य का है? हरियाणा का। पर्वत धारा योजना किस राज्य का है? हिमाचल प्रदेश का। कुसुम योजना का संबंध है किससे? जयपुर राजस्थान से। बात्सल्य योजना का संबंध है उत्तराखंड से। अंकुर योजना का संबंध है मध्य प्रदेश से। भारत का पहला हर घर हर घर जल योजना वाला राज्य कौन सा है? गोवा। दुग्ध मूल्य प्रोत्साहन योजना कहाँ शुरू किया गया? उत्तराखंड में। मातृशक्ति योजना का संबंध है उत्तर प्रदेश से। नान मुदलवान योजना का संबंध है तमिलनाडु से। सौभाग्य योजना की शुरुआत होती कब है? 25 सितंबर 2017 को। हर घर सहज बिजली योजना हाल ही में किस राज्य ने नर्सरी योजना 2022-23 शुरू की? आंसर हो जाएगा हरियाणा ने। और सहाय योजना का संबंध झारखंड से चौदह से उन्नीस वर्ष के इसमें जो बच्चे हैं प्रतिभा को खेल की ओर आकर्षित करना इसका उद्देश्य है। किस राज्य सरकार ने उड़ान योजना शुरू की? आंसर हो जाएगा राजस्थान। सीमा दर्शन परियोजना किस राज्य से संबंधित है? गुजरात। और इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना का संबंध किस राज्य से है? तो यह है राजस्थान। इसके तहत दूसरी पुत्री संतान होने पर छह हजार रुपये की इसमें सहायता राशि।